मेघान, मैं सबसे पहले आपसे जानना चाहूँगा, आप एक वकील हैं, आप अदालत के कानून और फैसलों से इतर नहीं हैं।
आपके साथ खड़ा हूँ मैं भाई।
क्या सोशल मीडिया देश के कानूनों से उल्टी तरफ जाकर काम करे, देश के कानूनों को ना माने, ये आप चाहते हैं?
ये देखिए, सोशल मीडिया को देश के कानून तो मानने पड़ेंगे। कॉन्स्टिट्यूशन, अगर कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया है, आर्टिकल 19 फ्रीडम ऑफ स्पीच की बात करता है, तो वो फ्रीडम ऑफ स्पीच हमें भी उतना है जितना सोशल मीडिया के पास है। सोशल मीडिया ने पॉइंट रेस करा है कि ट्रेसेबिलिटी जो है वो प्राइवेसी को ब्रीच करता है। तो ट्रेसेबिलिटी जो है वो प्राइवेसी को ब्रीच करता है, ये किस बेसिस पे कहा है? ये इस बेसिस पे कहा है कि वो कह रहे हैं कि एंड टू एंड इंक्रिप्टेड है। देखिए, ट्रेसेबिलिटी जो है वो सिर्फ हर मैसेज के लिए नहीं है ट्रेसेबिलिटी, ठीक है, वो सिर्फ ट्रेस करा जाएगा सिर्फ उन मैसेजेस को जो इंसेंडरी होंगे नेचर में, जिनमें दंगे भड़काने की वो होगी क्षमता, या फिर कोई ऐसा होगा जो सेक्शन 3 में आता है एक्ट के, जो अगर मैं पढ़ूं वो क्या कहता है, या तो अगर वो डिफेमेटरी होगा, ऑब्सीन होगा, पोर्नोग्राफिक होगा, या किसी की प्राइवेसी को हार्म कर रहा होगा, या कोई इंसल्ट होगा, या लाइबलिस होगा, या कोई रिलीजियस सेंटिमेंट्स को किसी के इंसाइट कर रहा है, तो ये इस तरीके के मैसेजेस हैं जिनको ट्रेस करा जाएगा। दूसरी बात, ये प्रॉब्लम कहां से आती है? जो IT, जो IT rules आए वो कहां से आए? तो ये प्रॉब्लम आती है जब लास्ट 2-3 साल में देखा गया है कि ऐसे पोस्ट जो हैं वो सोशल मीडिया के थ्रू बहुत लोगों तक पहुंच पा रहे हैं, तो उनकी जो मतलब ट्रांसमिट करने की जो टेक्नोलॉजी के थ्रू जो कैपेसिटी बढ़ गई है, और ये इस पे टेररिज्म भी आप कह लीजिए, इस पे आप हर काइंड ऑफ आप कह लीजिए जो खराब चीजें हो रही है वो भी हो रही है, तो उसको ट्रेस करने के लिए गवर्नमेंट ने कहा कि एक मैकेनिज्म फॉर्मुलेट करा जाएगा। अब जो मैकेनिज्म फॉर्मुलेट करा गया है उसके अंडर ऐसा नहीं है कि हर पोस्ट होगा, उसके अंडर भी ऐसा है कि व्हाट्सएप वालों को दिया गया है या इंस्टाग्राम वालों को या फेसबुक वालों को दिया गया है कि आप सेटअप करिए, फॉर्मुलेट करिए अपने जो नोडल ऑफिसर्स हैं, जो ग्रीवेंस रिड्रेसल ऑफिसर्स हैं, उनको आप करिए और आप बनाएंगे और वो एडजुडिकेट करेंगे मैटर को। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसमें गवर्नमेंट का इतना ज़्यादा रोल नहीं है। गवर्नमेंट का रोल इतना है कि गवर्नमेंट चाह, चाहती है एंड गवर्नमेंट को सही चाहती है कि सोशल मीडिया बिल्कुल इन चीज़ों को फॉलो करे, तो रूल्स एंड रेगुलेशंस बिल्कुल फॉलो होने चाहिए।